वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R O A R O by study for civil services पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं विज्ञान के दस सवाल, जो कि आपके आने वाली यूपी पीसीएस है, उत्तराखंड पीसीएस है, एमपी पीसीएस का एग्जाम है, साथ ही साथ आपकी इलाहाबाद हाई कोर्ट वाली वैकेंसी आ रही है, बीईओ की वैकेंसी आ रही है। मतलब इन सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन सभी एग्जाम में science से अच्छे खासे सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं विज्ञान के दस सवाल। इसमें देखिए, सबसे पहले दिया है कि निम्नलिखित में से आपको गलत विकल्प का चयन करना है। दिया है भाप का इंजन, ऊष्मा गतिकी का सिद्धांत, विद्युत जनरेटर, विद्युत चुंबकीय संचरण, रॉकेट प्रक्षेपण, न्यूटन की गति का सिद्धांत और वायुयान बर्नौली के तरल गति विज्ञान संस्था सिद्धांत। इसमें आपको बताना है कि कौन सा वाला गलत है। तो इसमें गलत कौन सा है? गलत है आपका ऑप्शन बी, यानी विद्युत जनरेटर। विद्युत जनरेटर जो है वो विद्युत चुंबकीय संचरण नहीं होता है, वो होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ठीक है, इसके अलावा ये जितना भी है आप इसको याद कर लीजिएगा, यंत्र और उनके सिद्धांत पर आधारित है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे फिर से मैं रिवाइज करा रही हूँ, भाप का इंजन क्या है, ये ऊष्मा गतिकी का सिद्धांत है। विद्युत जनरेटर क्या है, ये है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ठीक है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण है ये। इसके अलावा आपका रॉकेट प्रक्षेपण होता है न्यूटन का गति सिद्धांत, और साथ ही साथ आपका रेडियो और दूरदर्शन भी पूछा जाता है। तो जो ये विद्युत चुंबकीय संचरण दिया है इस पे आधारित होता है रेडियो और दूरदर्शन, यानी विद्युत चुंबकीय संचरण भी कह सकते हैं या फिर विद्युत चुंबकीय तरंगे भी कह सकते हैं। और वायुयान आपको पता होना चाहिए, ये होता है बर्नौली के तरल गति विज्ञान सिद्धांत पर आधारित। ठीक है, तो ये आपने जान लिया कि चुंबकीय ये विद्युत जनरेटर क्या होता है, ये प्रेरण होता है और विद्युत चुंबकीय संचरण पर आधारित होता है दूरदर्शन और रेडियो। अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपको दिया गया है कि निम्नलिखित में से आप निम्नलिखित में से आप विषम विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, विषम विकल्प का आपको चयन करना है। दिया गया सबसे पहले सोनार। सोनार है पराश्रव्य तरंगों का अपवर्तन। प्रकाशिक तंतु क्या है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति और फोटोसेल जो है ये प्रकाश वैद्युत प्रभाव। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, <clears throat> कौन सा विषम है, तो इसमें देखिए सबसे पहला ही विषम है ये, यानी गलत है। सोनार जो है ये पराश्रव्य तरंगों का अपवर्तन नहीं, बल्कि सोनार जो है ये पराश्रव्य तरंगों का परावर्तन होता है, ना कि अपवर्तन होता है। इसके अलावा सब सही है, प्रकाशिक रेशे या फिर तंतु बोला जाए तो ये प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत है इसमें। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो है ये इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति कर, प्रकृति पर है। फोटोसेल प्रकाश वैद्युत प्रभाव पर। नाभिक, इसके अलावा आप देख लीजिए कि नाभिकीय रिएक्टर क्या होता है, ये नियंत्रित नाभिकीय विखंडन होता है, ठीक है, यानी न्यूक्लियर रिएक्टर जो है ये कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन होता है इसमें, ये सिद्धांत, ठीक। तो अभी तक हमने लगभग आठ से नौ यंत्र के बारे में पढ़ लिया और उनसे संबंधित सिद्धांत। एक लिस्ट बना लीजिएगा उसको एक जगह अपनी कॉपी में और रट जाइएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से आपको विषम विकल्प का चयन करना है, ठीक है, विषम विकल्प का चयन करना है, ये रिलेटेड है आपका लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग से, ठीक है। <clears throat> तो इसमें ये एरोसोल, ये हम बात कर रहे हैं लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग के बारे में। एरोसोल का अध्ययन करने में काम, बादलों की संरचना ज्ञात करने में, वायुमंडलीय घटनाओं का अध्ययन या फिर दांत का उपचार, ठीक है। तो ये आपको बताना है। इसमें आपको विषम विकल्प मतलब कि जिसमें लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग का उपयोग नहीं होता है। तो देखिए दांत के उपचार में इसका प्रयोग नहीं होता है। अगर लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग की बात करें तो इसका उपयोग होता है एरोसोल का अध्ययन करने में, बादलों की संरचना ज्ञात करने में और वायुमंडलीय घटनाओं का अध्ययन करने में, ठीक। <clears throat> तो ये हमने देख लिया लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग के बारे में। अब आगे दिया गया है, फिर से आपको बताना है विषम विकल्प का चयन करना है। जो भी ये ऊर्जा केंद्र हैं उनका स्थान, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र गुजरात, ठीक। इसके अलावा काकरापार परमाणु ऊर्जा केंद्र महाराष्ट्र, कैगा परमाणु ऊर्जा केंद्र पश्चिम बंगाल और ट्राम्बे ऊर्जा केंद्र महाराष्ट्र। तो इसमें विषम विकल्प क्या है कि ये देखिए ये तीन जो हैं ये गलत दिए हुए हैं, ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। ट्रॉम्बे परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। तो इन तीन के बारे में भी देख लेते हैं। तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है? तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है महाराष्ट्र में। काकरापार परमाणु ऊर्जा केंद्र जो है वो गुजरात में है। इसके अलावा कैगा जो है वो कैगा परमाणु ऊर्जा केंद्र ये पश्चिम बंगाल नहीं, ये है कर्नाटक में, ठीक है, ये कर्नाटक में है। तो ये देख लिए। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें ऑप्शन डी सही है, ऑप्शन डी सही विकल्प होगा। अब आगे देखिए, हमारा पांचवा सवाल है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ की प्रतिरोधकता सबसे अधिक होती है? ठीक है, रजिस्टिविटी की बात की जा रही है, किसकी प्रतिरोधकता सबसे अधिक होती है? शुद्ध जल की, चांदी की, एल्यूमिनियम की या फिर पारा की?
<clears throat> तो इसमें देखिए सबसे ज़्यादा रजिस्टिविटी इन चारों ऑप्शन में सबसे सबसे अधिक होती है शुद्ध जल की, ठीक है, शुद्ध जल की। और सबसे कम किसकी होगी फिर इनमें से? <clears throat> इनमें से सबसे कम होती है चांदी की, ठीक है, चांदी। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, आप लोग बताइए कि प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइए प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है। आपके एग्जाम में, पीसीएस के एग्जाम में पूछा जा चुका है, आपको कमेंट करके बताना है कि रजिस्टिविटी का इसकी यूनिट क्या होती है, प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए अगला सवाल दिया गया कि निम्नलिखित में से आपको गलत विकल्प का चयन करना है, ठीक है। काइनेस्थेटिक्स क्या होता है? शरीर की भाषा का अध्ययन। ट्राइबोलॉजी सापेक्ष गतिशील सतहों के मध्य लगने वाले बल का अध्ययन। होरोलॉजी समय की माप का अध्ययन, या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि कौन सा गलत है। तो इसमें देखिए ये तीनों के तीनों सही हैं, कोई नहीं गलत है, ऑप्शन डी सही होगा कि काइनेस्थेटिक्स क्या हो गया, शरीर की भाषा का अध्ययन, ठीक है, बॉडी लैंग्वेज का स्टडी। और ट्राइबोलॉजी क्या है, सापेक्ष गतिशील सतहों के मध्य लगने वाले बल, यानी force acting between relatively moving surfaces. और होरोलॉजी क्या है, ये समय की माप का अध्ययन है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल दिया गया है, आपको गलत विकल्प बताना है, ठीक है। दिया गया कि दाब क्या होता है, दाब बराबर द्रव्यमान गुणा वेग, त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन बटा समय। फिर उसके बाद है <clears throat> आवेग बराबर होता है बल गुणा समयांतराल, और घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटा आयतन। तो इसमें गलत कौन है, इसमें देखिए पहला वाला ही जो है ये गलत है, ठीक है। हम लोगों ने बहुत बार फॉर्मूला पढ़ा है M V equal to P, ठीक है। यहाँ पे पी जो है ये प्रेशर नहीं होता है, पी होता है संवेग, ठीक है। पी होता, पी होता है संवेग, जिसको हम बोलते हैं मोमेंटम, ठीक। तो इसलिए कंफ्यूज नहीं करना है। Formula P equal to M V आपने पढ़ा होगा न्यूटन, न्यूटन के सिद्धांत में, ठीक है। तो यहाँ पे P pressure नहीं होता है, ये मोमेंटम होता है, यानी संवेग होता है। तो संवेग बराबर होता है द्रव्यमान m गुणा वेग v, द्रव्यमान गुणे वेग बराबर होता है संवेग, ना कि दाब होता है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि एक सदिश राशि नहीं है, ठीक है, और कौन सी राशि एक अदिश राशि नहीं है, ठीक है। तो ये आपको बताना है। <clears throat> सदिश राशि के बारे में जानते हैं ना कि जिसमें आ, उसमें परिमाण भी होता है और दिशा भी होती है, ठीक है। और अदिश राशि में क्या होता है कि सिर्फ परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। तो आपका दिया गया है कौन सी सदिश राशि नहीं है और कौन सी अदिश राशि नहीं है, ठीक है। तो पहले दिया गया विस्थापन और क्षेत्रफल, फिर दिया गया है चुंबकीय क्षेत्र और घनत्व, तापमान और विद्युत तीव्रता, और डी में दिया गया है विद्युत प्रवाह और आयतन, ठीक है।
<clears throat> तो इसमें जान जाइए आप सबसे पहले कि जो विद्युत तीव्रता होती है भाई, ये तो सदिश राशि है, ठीक है, अदिश राशि नहीं है। और तापमान क्या है, ये सदिश राशि, सदिश राशि नहीं है, तापमान एक अदिश राशि है। तापमान में आपको सिर्फ परिमाण मिलता है, तापमान में दिशा नहीं होती है, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होता है। अगर बात कर ली जाए सदिश राशियों के बारे में तो उसमें सदिश राशियों में क्या क्या होता है, विस्थापन होता है, चुंबकीय क्षेत्र है, विद्युत प्रवाह है और विद्युत धारा है, नहीं सॉरी विद्युत तीव्रता है और विद्युत धारा है। और वहीं अदिश राशियों में होता है क्षेत्रफल, घनत्व, तापमान और आयतन। तो ऐसे आप समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए क्षेत्रफल दिया गया है, ठीक है, आपका ये हो गया <clears throat> घनत्व है, घनत्व है, टेम्परेचर है, आयतन है, तो ये सारी चीज़ें ऐसे, ये ऐसी राशियाँ हैं जिसमें सिर्फ परिमाण होता है, ठीक है, आयतन की कोई दिशा नहीं होती है। तो ऐसे आप इमेजिन कर सकते हैं कि देखिए आयतन की कोई दिशा नहीं होती है, तो इसलिए ये अदिश राशि होगी। तापमान की कोई दिशा नहीं होती, आप ऐसे नहीं कह सकते कि, आ, कि इस जगह का तापमान मान लीजिए चालीस डिग्री सेंटीग्रेड है तो वो पूर्व दिशा की ओर है, या फिर एक, या फिर वो एक्स डायमेंशन में है, वाई डायमेंशन, आप ऐसा नहीं बोल सकते, ठीक है, इसमें दिशा नहीं होती है, सिर्फ परिमाण होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सारी अदिश राशियाँ और सदिश राशियाँ। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से विषम विकल्प का चयन कीजिए। दिया गया एक माइक्रोग्राम, एक मिलीग्राम, एक ग्राम और एक मीट्रिक टन। तो इसको देखिए कैसे समझ में आएगा। एक माइक्रोग्राम बराबर होता है दस की पावर नौ किलोग्राम, एक मिलीग्राम बराबर होता है दस की पावर माइनस छः किलोग्राम, एक ग्राम बराबर होता है दस की पावर माइनस तीन किलोग्राम, ठीक है। और एक मीट्रिक टन क्या होता है, ये होता है दस की पावर तीन किलोग्राम, ठीक है। मीट्रिक टन क्या है, बड़ी यूनिट है, और ये तीनों क्या है, छोटी यूनिट हैं। तो विषम कौन सा होगा, ऑप्शन डी वाला, एक मीट्रिक टन। इसके अलावा एक माइक्रोग्राम, मिलीग्राम और एक ग्राम के बारे में आपने देख लिया। <clears throat> अब अगला सवाल है, निम्नलिखित में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। दिया गया है एक फर्मी बराबर दस की पावर माइनस सोलह मीटर, एक पिको मीटर बराबर दस की पावर माइनस बारह मीटर, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की पावर माइनस ग्यारह मीटर और एक नैनोमीटर बराबर दस की पावर माइनस दस मीटर। तो इसमें से सही बताना है, सही कौन सा है, सही है ऑप्शन बी, एक पिकोमीटर बराबर होता है दस की पावर माइनस बारह मीटर। तो एक फर्मी की अगर बात करें तो एक फर्मी में होता है दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर, ठीक है, फर्मी होता है माइनस पंद्रह मीटर। एंगस्ट्रॉम क्या होता है, ये होता है दस की पावर माइनस दस, माइनस दस मीटर होता है। और नैनो क्या होता है, नैनो फॉर नाइन, ठीक है, दस की पावर माइनस नौ मीटर, ये माइनस नौ होता है, ठीक। इस तरीके से सही है आपका एक पिकोमीटर बराबर दस की पावर माइनस बारह मीटर, ऑप्शन बी आपका सही होगा, ठीक। तो इस तरीके से आज के हमारे दस सवाल कंप्लीट हुए। किसी भी क्वेश्चन में आपको अगर कोई डाउट हो तो इसको कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए study for civil services के पेड ग्रुप जो हैं शुरू हो रहे हैं, जो कि आपके हम यहाँ पर आपका UPPSC का 2025 का प्री और मेंस का बैच शुरू हो रहा है, अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको complete selection material, paid quiz, answer writing practices, आपको गाइडेंस वगैरह सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.